नमस्कार, आपका स्वागत है NATION NEWS में। मैं हूं आपके साथ ऋतिक। वहीं संघ प्रमुख मोहन भागवत 7 दिनों के बिहार दौरे पर PATNA पहुंचे हैं। संघ प्रमुख की अध्यक्षता में दक्षिण बिहार प्रांत कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई। वे गुरुवार को PATNA एम्स के पास बनने वाले सेवा सदन की आधारशिला रखेंगे। 12 फरवरी को संघ प्रमुख मुजफ्फरपुर जाएंगे। इस दौरान उत्तर बिहार के प्रांत संचालक विजय जायसवाल के साथ साथ अन्य पदाधिकारियों की मौजूदगी में एक अहम बैठक होनी है। 14 फरवरी को संघ प्रमुख औराई जाएंगे और वहां जैविक कृषि पर आधारित प्रकल्प को देखेंगे। बिहार में संघ के विस्तार के नजरिया से मोहन भागवत के इस दौरे को बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। आज होने वाली बैठक में कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। साथ ही साथ संघ की विस्तार नीति को कैसे जमीन पर उतारा जाए, इसे लेकर भी चर्चा होगी। तो संघ प्रमुख मोहन भागवत बिहार दौरे पर आए हैं। 7 दिन का उनका दौरा है और आज राजधानी PATNA वो पहुंचे हैं और यहाँ पर बैठक भी है। इसके बाद वो मुजफ्फरपुर जाएंगे। PATNA में एम्स के पास जो आधारशिला है उसकी नींव भी रखेंगे मोहन भागवत। और आज एक अहम बैठक होने वाली है आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की और इस बैठक में कई बड़े अहम फैसले लिए जा सकते हैं। राजनीति की तौर से अगर देखा जाए तो ये बैठक कई अहम फैसलों का, इस बैठक के बाद कई अहम बड़े फैसले सामने निकल कर आ सकते हैं। 7 दिवसीय दौरा है मोहन भागवत का, जो कि वो बिहार आए हैं और सबसे पहले वो PATNA पहुंचे हैं और आज इसके बाद वो मुजफ्फरपुर जाएंगे, उसके बाद औराई जाना है उन्हें और उसके बाद इस 7 दिवसीय दौरे में क्या कुछ निकल कर सामने आएगा वो भी हम आपके साथ साझा करेंगे। वहीं कैबिनेट विस्तार होने के बाद बुधवार को सीएम नीतीश कुमार दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। बता दें कि दिल्ली में वो 2 दिन रुकेंगे। इस दौरान वे पीएम मोदी से भी मुलाकात करेंगे। गौरतलब है कि बिहार में कैबिनेट विस्तार के बाद सीएम नीतीश पहली बार पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे। तो वहीं कैबिनेट विस्तार होने के बाद नीतीश कुमार दिल्ली पहुंचे हैं और 2 दिन का उनका दौरा है सीएम नीतीश कुमार का दिल्ली में और दिल्ली में पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे कैबिनेट विस्तार के बाद, क्योंकि 84 दिनों के बाद नीतीश कैबिनेट का विस्तार हुआ है। 17 मंत्री जो हैं वो नई जो मंत्री हैं वो नीतीश कैबिनेट में जुड़ चुके हैं। उसके बाद पहली बार वो दिल्ली गए हैं, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से वो मुलाकात करेंगे। वहीं विधि विभाग का मंत्रालय संभालते ही प्रमोद कुमार ने विभाग से जुड़े अधिकारियों के साथ बैठक की। इस दौरान उन्होंने न्यायपालिका में न्याय में देरी ना हो इस मुद्दे पर अपनी बात रखी। साथ ही उन्होंने कई दिशा निर्देश भी दिए।
आज मुझे यह दायित्व जिसका मैं प्रभार लेने यहाँ आया, यहाँ अभी मैं सब लोगों से मेरा परिचय का कार्यक्रम होगा। पूरे विभाग को ठीक से हमको समझने की आवश्यकता है और इस विभाग को पूरे राज्य में।
कला संस्कृति मंत्री आलोक रंजन ने पदभार संभालने से पहले वो अपने कार्यालय पहुंचकर पूजा पाठ कराया और अपने कार्यालय में प्रवेश किया। उन्होंने कहा कि विभाग का काम राज्य में दिखेगा, कला विश्वविद्यालय का भी निर्माण किया जाएगा। वहीं बिहार में मंत्रिमंडल विस्तार हो गया है। नीतीश कैबिनेट के विस्तार में BJP कोटे से 9 जबकि JDU कोटे से 8 मंत्रियों को जगह मिली है। इसी कड़ी में समाज कल्याण मंत्री बने विधायक मदन सहनी ने आज पदभार ग्रहण किया। वहीं विभाग के अधिकारियों ने मंत्री का स्वागत किया। इस दौरान नवनिर्वाचित मंत्री के नेतृत्व में विभाग की समीक्षा बैठक भी की गई। तो बिहार में मंत्रिमंडल का विस्तार। तो बढ़ते अगली खबर की तरफ। इंडिगो के airport station manager Rupesh Singh हत्याकांड के मुख्य आरोपी ऋतुराज की गिरफ्तारी के बाद भी अन्य शूटरों की गिरफ्तारी अभी तक नहीं हो पाई है। पिछले दिनों PATNA पुलिस ने मामले का खुलासा कर दावा किया था कि ऋतुराज ने रोडवेज के मामले में रुपेश की हत्या कर दी थी। पुलिस के दावे के मुताबिक मुख्य आरोपी ऋतुराज ने हत्या की पूरी प्लानिंग की थी, लेकिन उसके साथ अपराध में शामिल बाकी के 3 आरोपी अब तक पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। वहीं अब PATNA पुलिस शास्त्री नगर थाने में मामला दर्ज होने के बाद ऋतुराज को रिमांड पर लेने की तैयारी करेगी। एसपी उपेंद्र शर्मा ने कहा है कि जल्द ही कोर्ट में रिमांड के लिए आवेदन दिया जाएगा। वहीं मोतिहारी में शटर तोड़वा गिरोह का एक और नया मामला सामने आया है। अहमदाबाद की पुलिस ने भारत नेपाल सीमावर्ती क्षेत्र के घोड़ासहन वीरता चौक से एसटीएफ और स्थानीय पुलिस के सहयोग से छापेमारी कर 25 लाख की 20 घड़ियों को बरामद किया है। बताया जा रहा है कि 14 जनवरी की देर रात अहमदाबाद में एक घड़ी के बड़े शोरूम का शटर काटकर शटर तोड़वा गिरोह ने चोरी की घटना को अंजाम दिया था। वहीं मौके से पुलिस ने शटर तोड़वा गिरोह के एक सदस्य रोहित सिंह को गिरफ्तार किया है, जबकि गिरोह का मुख्य सरगना इम्तियाज आलम सहित अन्य आरोपी भागने में सफल रहे हैं। फिलहाल बुलेटिन में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, बने रहिए NATION NEWS के साथ। धन्यवाद।